Rajasthan के सरकारी स्कूल और माध्यमिक शिक्षा बोर्ड से संबंधित स्कूलों के स्टूडेंट्स के लिए राहत की खबर है। स्टूडेंट्स को रेडियो के बाद अब टीवी से भी पढ़ने का मौका मिलेगा। इसका नाम शिक्षा दर्शन रखा गया है। एक जून से स्टूडेंट्स को टीवी पर पढ़ने का मौका मिलेगा। इसको लेकर शिक्षा मंत्री गोविंद सिंह डोटासरा ने बताया कि बच्चों को ऑनलाइन पढ़ाने के लिए अब शिक्षा विभाग ने नई सुविधा प्रदान की है। शिक्षा विभाग एक जून से रोजाना तीन घंटे पंद्रह मिनट का शैक्षणिक प्रसारण दूरदर्शन पर शुरू करने जा रहा है। इसमें हर क्लास का समय तय किया जाएगा। शिक्षा वाणी के बाद अब शिक्षा दर्शन के नाम से इस कार्यक्रम की शुरुआत की जा रही है। शिक्षा वाणी कार्यक्रम में रेडियो के माध्यम से रोज 55 मिनट पढ़ाई कराई जा रही है, तो शिक्षा दर्शन पर स्टूडेंट्स टीवी के माध्यम से पढ़ाई कर सकेंगे। ऐसे में फायदा प्रदेश के उन बच्चों को मिलेगा जिनके पास नेट की व्यवस्था नहीं है। अब वे सीधे दूरदर्शन के माध्यम से पढ़ाई कर सकेंगे। इसके लिए शिक्षा विभाग ने वीडियो कंटेंट तैयार कर लिए हैं।
Rajasthan सरकार के शिक्षा विभाग के द्वारा जो डीडी Rajasthan चैनल है उसके माध्यम से शिक्षा दर्शन नाम से एक जून से कार्यक्रम शुरू किया जा रहा है। सभी बच्चों के लिए जो स्कूली शिक्षा में कक्षा एक से लेकर बारह तक पढ़ रहे हैं, उनको तीन घंटे पंद्रह मिनट एक जून से पढ़ाई कराई जाएगी और जिसमें बच्चों को ज़्यादा से ज़्यादा समर वेकेशन का लाभ लेना चाहिए। अपने भविष्य को अच्छा बनाने के लिए, आगे प्रगति के लिए ये कार्यक्रम Rajasthan की सरकार के द्वारा केंद्र की सरकार से दूरदर्शन में स्लो।